हेलो मेरे प्यारे बच्चों, कैसे हैं आप सब? मुझे उम्मीद है कि आप सभी अच्छे होंगे। तो आज की वीडियो में मैं आप सबके लिए naam wale shabd के बारे में बताने आई हूँ। तो सबसे पहले आप इस चित्र में आप देख रहे हैं कि यहाँ पर बहुत सारी चीज़ें हमें दिखाई दे रही हैं, जैसे पंखा, एसी, अलमारी, टीवी, फूलदान, फ्रिज, सोफा, लड़का, पलंग, रेडियो, चिड़िया, सूरज, बहुत कुछ दिखाई दे रहा है। इन सभी चीज़ों के, या आप कह सकते हैं इन सभी शब्दों के देखिए नाम हैं। जैसे मैंने टीवी कहा तो आपने जान लिया कि हाँ वही टीवी जिसको हम देखते हैं, यानी कि इस शब्द को, इसको हम टीवी के नाम से जानते हैं। जैसे मैंने कहा सोफा, तो सोफा एक नाम है। किसका नाम है? एक सामान का नाम है। तो यहाँ पर जैसे किसी भी शब्द का अगर नाम होता है, कोई भी किसी भी शब्द का, तो उनको हम naam wale shabd कहते हैं। तो अगर हम कहना चाहें कि जैसे देखिए लड़की क्या है, लड़की, आपको इस चित्र में लड़की भी दिखाई दे रही है, लड़का भी दिखाई दिखाई दे रहा है। ये सब क्या है? ये सब नाम हैं। इनको हम लड़का के नाम से जानते हैं, इसको हम पलंग के नाम से जानते हैं, इसको हम चिड़िया के नाम से जानते हैं। तो किसी का भी अगर नाम होता है उसको हम naam wale shabd कहते हैं और इन्हीं नामों के द्वारा हम जाने जाते हैं। जैसे मैंने कह दिया सूरज, आपने तुरंत जान लिया, हाँ वही जो हमें रोशनी देता है या प्रकाश देता है। ठीक है, तो ये सभी शब्द क्या हैं? naam wale shabd हैं। तो बच्चों मुझे उम्मीद है कि आप सब अच्छे से जान गए होंगे कि naam wale shabd क्या होते हैं। तो अगर हम सिंपल से इसकी परिभाषा भी जानें कि नाम बताने वाले शब्दों को हम naam wale shabd कह सक कहते हैं। ओके, तो मिलते हैं हम नेक्स्ट वीडियो में। Bye bye.